श्री सद्गुरु महाराज की जय। प्रातः स्मरणे अनंत श्री भूषित संत सद्गुरु महर्षि मेँहीँ परमहंस जी महाराज का यह प्रवचन दिनांक सत्ताईस बारह उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी को भागलपुर नगर के महर्षि मेँहीँ आश्रम कुप्पाघाट के सत्संग हॉल में हुआ था। मैं एकदम मोक्ष नहीं चाहता हूँ। बंदौ गुरुपद कंज कृपा सिंधु नर रूप हरि, महामोह तम पुंज जासु वचन रवि कर्ण कर। प्यारे लोगों, आप लोग देखते हैं कि मैं कितना बूढ़ा हो गया हूँ, बहुत बोलने में अशक्य हूँ, फिर भी मुझको कुछ कहना ही चाहिए तो मैं कहता हूँ, आप लोग बहुत अच्छा करते हैं कि रविवार के रविवार यहाँ आकर सत्संग करते हैं। सत्संग से क्या लाभ होता है सो बताता हूँ। गोस्वामी तुलसीदास जी ने रामचरितमानस में लिखा है, सतसंगति मुद मंगल मूला, सोई फल सीधी सब साधन फूला। मुद किसको कहते हैं? इसमें पहले ही आता है मुद शब्द। मुद म में ह्रस्व उकार और द। मुद का अर्थ है आनंद। यही साधन का फल है और जितने कुछ हैं फूल हैं, फूल हैं। खुशी और साधन एक जगह हो जाए तो जितने कुछ भी सुख हैं वे सब सुख साधन हो जाएं और सत्संग सबका मूल हो जाएं। जहाँ खुशी है वहाँ सुख है, जहाँ खुशी नहीं है वहाँ सुख नहीं है। यही सत्संग है। जो अपना उद्धार चाहे तो सत्संग का सहारा ले। बिनु सत्संग विवेक न होई। बिना सत्संग के विवेक यानी परिमार्जित ज्ञान नहीं होता है। इसलिए गोस्वामी तुलसीदास जी ने भगवान से प्रार्थना की है, देहि सत्संग निज अंग श्री रंग भवभंग कारण शरण शोकहारी। अर्थात गोस्वामी तुलसीदास जी कहते हैं, हे भगवान हमको सत्संग दीजिए, क्योंकि यही तो जड़ मूल है और जितने साधन है सब फूल हैं। मति की रति गति भूति भलाई, जब जेहि जतन जहां जेहि पाई। सो जानव सत्संग प्रभाव, लोकहु वेद न आन उपाऊ। गति कहाँ तक है? गति वहां तक है जहां परमात्मा की प्राप्ति है, उससे आगे कोई नहीं पहुंचता।
जो कोई परमात्मा तक पहुंचते हैं वे जानते हैं कि यह किस तरह होगा। जिस तरह होने से फिर कोई बात बाकी नहीं रह जाती। यही मंगल का, शुभ का मूल है। और जितने भी साधन हैं, योगाभ्यास, ध्याना ध्यानाभ्यास, ये सब साधन फूल हैं। लेकिन सबसे बढ़कर क्या है? सबसे बढ़कर ध्यान है। जिधर ध्यान जाता है उधर का ही काम बनता है, जिधर ध्यान नहीं जाता है उधर का काम नहीं बनता है। हम लोग बहुत हम लोग जब पढ़ते थे तो पंडित जी पढ़ाते थे कि ध्यान देकर पढ़ो, ध्यान देकर नहीं पढ़ोगे तो याद नहीं रहेगा, यानी स्मरण नहीं रहे होता होगा, इसलिए ध्यान देकर पढ़ो। आप पूछेंगे कि ध्यान की बात कहते हैं, प्राणायाम की बात क्यों नहीं कहते हैं? तो देखिए, श्रीमद् भागवत गीता में ध्यान योग का एक अध्याय है, प्राणायाम योग का कोई अध्याय नहीं है। लोग कहते हैं कि श्रीमद् भागवत गीता नहीं पढ़नी चाहिए क्योंकि उसमें मार काट की बात है, किंतु यह बात यथार्थ नहीं है। वास्तविक बात तो यह है कि उनको गीता ज्ञान के जानकार गुरु से भेंट नहीं है, जिससे वे गीता के ध्यान योग की महिमा ठीक ठीक जान पाते। जो गुरु की सेवा करता है वह अभ्यास जानता है, अर्थात ध्यान का अभ्यास जानता है। इसलिए श्रीमद् भागवत गीता में ध्यान योग पर बल दिया गया है। कोई कोई उसमें भी प्राणायाम निकाल लेते हैं, लेकिन यह उनका जोर है। जो प्राणायाम उसमें लगा देते हैं उससे पूछा जाए कि श्रीमद् भागवत गीता में प्राणायाम योग का एक अध्याय है या ध्यान योग का एक अध्याय है। संतसेवी जी को कोई हाजत विशेष लग गई होगी, उसको मिटाने गए होंगे, उसको मिटाकर फिर आ जाएंगे। हमसे बेसी तो वही जानते हैं। अगर कोई उनकी बात उनकी तरह बेसी जानते हैं तो आवें और जहाँ संतसेवी जी बैठे थे वहाँ बैठ जाएं। यह भी होने योग्य नहीं है, इसलिए कोई नहीं आते हैं। मैं गति के संबंध में कह रहा था, गति कहाँ तक है? जहाँ तक जाओ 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 और आखिर में नहीं जाया जाए। यह काम मोक्ष तक जाना एक ही जन्म की बात नहीं है, इसके लिए बहुत जन्मों तक साधन करना होगा। इसलिए कहे कबीर सुनो धर्म आगरा, अमित हंस लय पार उतर भव सागरा। इसी तरह मैं भी एकदम मोक्ष नहीं चाहता हूँ। बारंबार आऊंगा और जाऊंगा तो बहुतों को संग लिए जाऊंगा। जैसे समुद्र में पुल बांधा जाए तो चींटी उस पर चढ़कर उस पार से उस पार हो जाए, इसी तरह जो संत सदगुरु बारंबार आएंगे तो बहुत से लोगों को ले जाते रहेंगे और बहुतों का संस्कार बन जाएगा। श्री सदगुरु महाराज की जय।